So guys Pro Kabaddi season 10 का ऑक्शन का डे वन यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है एंड इस वीडियो में आपको डे वन के Highlights बताने वाला हूँ। कौन से प्लेयर्स यहाँ पे सोल्ड हुए हैं, कौन से टीम ने खरीदा है, कितने में खरीदा है एंड कुछ बड़े नाम अनसोल्ड भी हुए, वो सभी प्लेयर्स के बारे में आपको जानने को मिल जाएगा। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को एंड तक बने रहिए। एंड जो डे वन के अपडेट्स थे Telegram पे मैंने दे दिए एंड डे टू के भी अपडेट्स आपको जानना है तो आप Telegram पे ज्वाइन कर लीजिए, ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्लेयर के साथ, तो mohmmadreza shadlu से ऑक्शन का शुरुआत हुआ because category A के ओवरसीज ऑलराउंडर है। mohmmadreza shadlu पे बहुत सारे प्लेयर्स ने बीट किया एंड पुनेरी पल्टन के टीम ने 2.35 करोड़ में खरीद लिया, यानी कि शादलू हमें पुणे के जर्सी से देखने को मिल जाएंगे। Then यहाँ पे fazel atrachali पे बिडिंग हुआ, कैटेगरी ए के ओवरसीज डिफेंडर है, इनको यहाँ पे गुजरात जायंट्स की टीम ने 1.60 करोड़ में खरीद लिया है एंड फजल हमें गुजरात जायंट्स एंड राम मेहर सिंह के अंडर खेलते हुए दिख जाएंगे। यहाँ पे तीसरे प्लेयर की बात की जाए तो तीसरे प्लेयर रोहित गुलिया है। रोहित गुलिया को भी गुजरात जायंट्स की टीम ने 58.50 लाख में खरीद लिया है, डोमेस्टिक प्लेयर है एंड गुजरात जायंट्स के अंडर खेलते हुए दिख जाएंगे। चौथे प्लेयर की बात की जाए तो चौथे प्लेयर यहाँ पे विजय मलिक है। विजय मलिक ऑलराउंडर है कैटेगरी ए के एंड इनको यहाँ पे यूपी योद्धास की टीम ने 85 लाख में खरीद लिया है एंड विजय मलिक एंड प्रदीप नरवाल का डुओ हमें pro kabaddi season 10 में देखने को मिल जाएगा। Then यहाँ पे मनी यानी कि maninder singh पे बिडिंग स्टार्ट हुआ एंड maninder singh पे बंगाल वॉरियर्स की टीम ने एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल कर लिया है एंड 2.12 करोड़ में बंगाल वॉरियर्स ने maninder singh को खरीदा एंड maninder singh सीजन 10 में भी बंगाल वॉरियर्स के जर्सी में खेलते हुए दिख जाएंगे। एंड कैटेगरी ए के आखिरी प्लेयर यहाँ पे मंजीत दहिया, इनको यहाँ पे Patna Pirates की टीम ने खरीद लिया है 92 लैक्स में and again Manjeet Dahiya Patna Pirates की टीम की तरफ से खेलते हुए दिख जाएंगे। तो यहीं पे जो कैटेगरी ए प्लेयर्स का जो बिडिंग था वो यहाँ पे खत्म हुआ। अब यहाँ पे बढ़ते हैं कैटेगरी बी प्लेयर्स की तरफ। तो कैटेगरी बी की शुरुआत हुई मोहम्मद इस्माइल नबी बख्श के साथ एंड मोहम्मद इस्माइल नबी बख्श गुजरात जायंट्स में सोल्ड हो चुके हैं। गुजरात जायंट्स की टीम ने इनको 22 लाख में खरीद लिया है एंड फजल एंड इस्माइल नबी बख्श की जो डुओ है फिर से pro kabaddi में दोबारा देखने को मिल जाएगा, पुणे की टीम से नहीं गुजरात जायंट्स की टीम से। Then यहाँ पे अरकम शेख पे बिडिंग स्टार्ट हुआ एंड अरकम शेख को भी गुजरात जायंट्स की टीम ने 20.25 लाख में एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल करके खरीद लिया है, यानी कि अब तक गुजरात जायंट्स की टीम ने ऑक्शन में तहलका मचा दिया। एंड uh, दीपक निवास हुड्डा पे बिडिंग स्टार्ट हुआ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली दीपक निवास हुड्डा अनसोल्ड गए। इसी के साथ संदीप नरवाल भी अनसोल्ड गए, अजिंक्य कापरे भी अनसोल्ड गए। ये तीन बड़े नाम ऑक्शन के पहले राउंड में अनसोल्ड हुए, इन पे दोबारा एंड में यानी कि डे टू में बिडिंग होगा। Then यहाँ पे नितिन रावल पे बिडिंग स्टार्ट हुआ एंड नितिन रावल को बंगाल वॉरियर्स की टीम ने 30 लाख में खरीद लिया, यानी कि नितिन रावल अब हमें बंगाल वॉरियर्स के टीम से खेलते हुए दिख जाएंगे।
एंड आगे के जो प्लेयर्स है वो यहाँ पे अनसोल्ड हुए हैं। उन अनसोल्ड प्लेयर्स के नाम है आशीष जो यू मुंबा की टीम से खेले थे पिछले बार, मनोज गौड़ा, सचिन नरवाल एंड गुरदीप, ये चार प्लेयर्स अनसोल्ड हुए। देन यहाँ पे गिरीश एर्नाक पे बिडिंग स्टार्ट हुआ एंड गिरीश एर्नाक को यू मुंबा की टीम ने 20 लाख में खरीद लिया एंड गिरीश एर्नाक इस बार यू मुंबा की टीम से खेलते हुए दिख जाएंगे। फिर यहाँ पे महेंद्र सिंह पे बिडिंग स्टार्ट हुआ, बहुत ही अच्छे लेफ्ट कवर के डिफेंडर महेंद्र सिंह को भी यू मुंबा की टीम ने खरीद लिया है। एंड कवर डुओ में सुरेंद्र सिंह एंड महेंद्र सिंह का जो डुओ है बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा देखना सीजन टेन में। एंड 40.25 लाख में यू मुंबा की टीम ने महेंद्र सिंह को खरीद लिया है। देन यहाँ पे शुभम शिंदे पे बिडिंग स्टार्ट हुआ एंड शुभम शिंदे पे बंगाल वॉरियर्स की टीम ने एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल करके 32.25 लाख में टीम में वापस ले लिया एंड शुभम शिंदे अगेन हमें बंगाल वॉरियर्स की टीम की तरफ से खेलते हुए दिख जाएंगे। फिर यहाँ पे सोमबीर पे बिडिंग स्टार्ट हुआ एंड सोमबीर को गुजरात जायंट्स की टीम ने 26.25 लाख में खरीद लिया है एंड सोमबीर हमें अगेन गुजरात जायंट्स की टीम से खेलते हुए दिखेंगे। फिर यहाँ पे विशाल लाथर पे बिडिंग स्टार्ट हुआ है एंड विशाल लाथर को बेंगलुरु बुल्स की टीम ने खरीद लिया है 20 लाख में, यानी कि विशाल लाथर बेंगलुरु बुल्स के जर्सी से खेलते हुए दिख जाएंगे। देन यहाँ पे सुनील नरवाल आए एंड सुनील नरवाल को दबंग दिल्ली की टीम ने 20 लाख में खरीद लिया है, यानी कि दबंग दिल्ली के एक नया डिफेंडर सुनील नरवाल है। फिर यहाँ पे विशाल भारद्वाज पे बिडिंग आया एंड शॉकिंगली विशाल भारद्वाज पे भी आ, किसी ने इंटरेस्ट नहीं दिखाया एंड विशाल भारद्वाज ऑक्शन में अनसोल्ड हो गए एंड सेकंड राउंड में होप यही करते कि कोई टीम इनको खरीद ले। आगे बढ़े तो यहाँ पे कैटेगरी बी के रेडर्स से यहाँ पे बिडिंग स्टार्ट हो गया, श्रीकांत जाधव से स्टार्ट हुआ एंड श्रीकांत जाधव को यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स की टीम ने एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल करके अपने टीम में वापस ले लिया है एंड इनके पास 35.25 लाख में श्रीकांत जाधव को बंगाल वॉरियर्स ने खरीदा। देन यहाँ पे आशु मलिक आए एंड आशु मलिक पे बहुत सारे टीमों ने इंटरेस्ट दिखाया। दबंग दिल्ली की टीम ने एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल करके 96.25 लाख में अपने टीम में वापस ले लिया है। फिर यहाँ पे पिछले सीजन के करोड़पति गुमान सिंह पे बिडिंग स्टार्ट हुआ एंड अगेन वैसा ही इन पे बिडिंग सभी टीम्स ने इंटरेस्ट दिखाया एंड फाइनली एंड में यू मुंबा की टीम ने इन पे एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल करके अपने टीम में वापस ले लिया and Guman Singh again U Mumba की टीम से खेलते हुए दिख जाएंगे एंड इस बार 85 लाख में सोल्ड हुए। फिर यहाँ पे मीटू शर्मा पे बिडिंग लगा एंड मीटू शर्मा को दबंग दिल्ली की टीम ने खरीद लिया है। कितने में खरीदा है? 93 लाख में खरीदा है। एंड जिसका हम सबको इंतजार था, हाई फ्लायर pawan sehrawat पे बिडिंग स्टार्ट हुआ एंड मैं आपको बता दूं ट्वेंटी सेकेंड में एक करोड़ नहीं दो करोड़ का जो मार्क है वो यहाँ पे pawan sehrawat पे क्रॉस हो गया एंड रिकॉर्ड ब्रेकिंग यहाँ पे इन पे बिडिंग लगा एंड तेलुगु टाइटंस की टीम ने 2.60 करोड़ एंड फिफ्टी थाउजेंड में pawan sehrawat को खरीद लिया। पहले यहाँ पे गुजरात जायंट्स से खेले, फिर यहाँ पे बेंगलुरु बुल्स से खेले, देन यहाँ पे तमिल तलावा से खेले एंड साउथ की एक टीम तेलुगु टाइटंस ने यहाँ पे खरीद लिया है pawan sehrawat को। आप कितना एक्साइटेड हो? एंड तेलुगु टाइटंस के फैंस खुश हो जाइए, जो आपका दो सीजन का खराब रिकॉर्ड था शायद से इस बार अच्छा हो जाए। फिर यहाँ पे विकास कंडोला पे बिडिंग हुआ एंड विकास कंडोला पे ज़्यादा टीमों ने इंटरेस्ट नहीं दिखाया, इसी के कारण बेंगलुरु बुल्स की टीम ने इन पे एफबीएम कार्ड का इस्तेमाल करके अपने टीम में वापस ले लिया, यानी कि अगेन विकास हमें बेंगलुरु बुल्स के जर्सी से खेलते हुए दिख जाएंगे। 55.25 लाख में बेंगलुरु बुल्स की टीम ने इनको खरीद लिया है। देन यहाँ पे सिद्धार्थ देसाई पे बिडिंग स्टार्ट हुआ। सिद्धार्थ देसाई पे बहुत ही टीम्स ने इंटरेस्ट दिखाया एंड इनको हरियाणा स्टीलर्स की टीम ने एक करोड़ में खरीद लिया। एंड फाइनली एंड में चंद्रन रंजीत पे बिडिंग हुआ एंड हरियाणा स्टीलर्स की टीम ने इनको 62 लाख में खरीद लिया। एंड इसी के साथ जो डे वन का ऑक्शन है वो यहाँ पे खत्म हुआ। तो बहुत सारे प्लेयर्स थे, 31 या फिर 32 प्लेयर्स पे बिडिंग हुआ, जिसमें बहुत सारे प्लेयर्स सोल्ड हुए, बहुत सारे प्लेयर्स अनसोल्ड हुए एंड जिसने सोचा था कि वही टीम से खेलेंगे वैसा नहीं हुआ। एंड अनफॉर्चुनेटली Patna Pirates के फैंस बहुत ज़्यादा सैड हो गए, तमिल थलाइवास के फैंस बहुत ज़्यादा सैड हो गए, तेलुगु टाइटंस के फैंस खुश हो गए because pawan sehrawat आ गए, गुजरात जायंट्स के फैंस बहुत खुश हो गए because Ram Meher Singh के कोचिंग के अंडर फजल एंड मोइन नबी बख्श जैसे ईरानी प्लेयर्स खेलते हुए दिख जाएंगे। बंगाल वॉरियर्स के फैंस बहुत ज़्यादा खुश हो गए कि maninder singh अगेन बंगाल से ही खेलते हुए दिख जाएंगे। आपकी क्या राय है, आप जिस टीम को सपोर्ट करते हो कैसा रहा डे वन, कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड जो डे टू है वो यहाँ पे कल सुबह दस बजे से स्टार्ट हो जाएगा। जो लाइव कवरेज है, जो जो भी प्लेयर्स के अपडेट है वो मैं Telegram पे सबसे पहले बता देने वाला हूँ। जिन्होंने ऑलरेडी ज्वाइन किया उनको पता ही होगा, आपने नहीं किया है at the rate sports news seven Telegram पे सर्च करके ज्वाइन कर सकते हो, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। एंड मैं आपको बता दूं डे टू का ऑक्शन कहीं पे भी लाइव नहीं आएगा, तो अच्छा यही होगा कि आप Telegram पे ज्वाइन कर लीजिए लेटेस्ट ऑक्शन अपडेट के लिए। एंड यही था वीडियो, और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको इस चैनल पे देखने को मिल जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.